Hello friends, welcome to my channel. तो आज हम बात करेंगे ये जो वैकेंसीज निकली है mail motor service Chennai में निकली हुई है। यहाँ इन्होंने इसका एडवर्टीजमेंट नंबर दिया हुआ है, लिखा है कि application invited from eligible Indian citizen के लिए वैकेंसीज है। यहाँ पे इन्होंने ट्रेड्स बता रखी है कौन कौन सी ट्रेड्स रहेगी, डिफरेंट डिफरेंट ट्रेड्स में है। लास्ट डेट जो दे रखी है एप्लीकेशन की 19 अक्टूबर 2022 5 बजे से पहले पहले आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो पहुँच जाना चाहिए। वैकेंसीज की डिटेल्स दे रखी है, कौन सी वैकेंसीज है, उसमें कौन सी ट्रेड में आपकी रहेगी। देन यहाँ पे ब्रेकेज दे रखी है कि कौन सी कैटेगरी में कितनी वैकेंसीज हैं। स्किल्ड आर्टिशियन की, जनरल सेंट्रल सर्विस की, group C non gazetted and non ministerial की वैकेंसीज रहेगी। यहाँ पे टोटल जो वैकेंसीज दे रखी है फाइव है। मोटर व्हीकल मैकेनिक की टू है, यहाँ पे दे रखी है, एक आपकी ओबीसी की है, एक आपकी अनरिजर्व की है। मोटर व्हीकल इलेक्ट्रीशियन की दे रखी है, एक वैकेंसी है वो आपकी अनरिजर्व की रहेगी। पेंटर की दे रखी है स्किल्ड की, एक आपकी रहेगी वो अनरिजर्व की रहेगी। टायरमैन की दे रखी है, एक वैकेंसी है वो आपकी यहाँ पे एससी कैटेगरी की रहेगी, यानी एक आपकी एससी की रहेगी, एक आपकी ओबीसी की रहेगी एंड थ्री आपकी जो है अनरिजर्व कैटेगरी की रहेगी। यहाँ पर लिखे कि जो नंबर ऑफ वैकेंसीज दिखाई नोटिफाई की वो चेंजेस हो सकती हैं। बाकी जो इशूइंग अथॉरिटी है उनके पास राइट है, अगर वो चाहे तो Notification को कैंसिल कर सकते हैं, मॉडिफाई कर सकते हैं। पे स्केल आपका जो रहेगा आर्टिशंस आर्टिशंस के स्किल्ड आर्टिशंस के लिए उन्नीस हज़ार नौ सौ से लेकर तिरसठ हज़ार दो सौ के बीच रहेगा। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया यहाँ पे जो दिया हुआ है अट्ठारह से तीस साल के जो कैंडिडेट है अप्लाई कर सकते हैं। या आपकी जो एज काउंट की जाएगी वो अनरिजर्व एंड यहाँ पे ईडब्ल्यूएस कैटेगरी वालों के लिए बता रखी है जो 18 से 30 साल की जो मतलब एज वगैरह है गवर्नमेंट सर्वेंट के लिए बता रखी है अप टू फोर्टी ईयर्स तक के लिए कैंडिडेट है वो अप्लाई कर सकते हैं। एज रिलैक्सेशन इन्होंने बता रखी है जो एससी वाले हैं उन्हें फाइव ईयर्स की रहेगी यानी अट्ठारह से पैंतीस साल, और जो ओबीसी वाले हैं उन्हें थ्री ईयर्स की रहेगी। अगर कोई भी कैंडिडेट है एससी या एसटी या ओबीसी कैटेगरी का है बट वो यहाँ पे इसके अनरिजर्व कैटेगरी के अगेंस्ट अप्लाई करा तो उन्हें रिजर्व कैटेगरी का कोई भी बेनिफिट नहीं मिलेगा। एजुकेशनल एंड अदर क्वालिफिकेशन के बारे में बात करेंगे कि क्या रहेगी। लिखा है कि जो भी कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई करा उनके पास एक रेलिवेंट सर्टिफिकेट होना चाहिए, किसी भी मतलब आईटीआई का उन्होंने रेस्पेक्टेड ट्रेड में किया होना चाहिए, किसी भी टेक्निकल इंस्टीट्यूट से, गवर्नमेंट से, या फिर उन्होंने एट स्टैंडर्ड पास किया होना चाहिए यानी आठवीं पास होना चाहिए, प्लस उनके पास वन ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए रेलिवेंट ट्रेड में। तो एक बार यहाँ पे हम ब्रीफली बात कर लेते हैं। जैसे यहाँ पे लिखे कि अगर कोई कैंडिडेट है वो यहाँ पे इलेक्ट्रीशियन के लिए अप्लाई कर रहा है तो उन्होंने जो अपनी आईटीआई वो इलेक्ट्रीशियन में की होनी चाहिए, या फिर ये इन्होंने एक तो ये दे रखी है अपनी उन्होंने आईटीआई जो है रेलिवेंट ट्रेड में की होनी चाहिए यानी आईटीआई में या फिर यहाँ पे पेंटर में या फिर जो यहाँ पे ट्रेड्स बता रखी है, या उन्होंने आठवीं पास की होनी चाहिए, उनके पास वन ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए एज अ इलेक्ट्रीशियन या एज अ पेंटर या फिर एज अ टायरमैन, जिस भी वो ट्रेड के अगेंस्ट अप्लाई कर रहे हैं। तो ये यहाँ पे इन्होंने बता रखा है। अगर यहाँ पे इन्होंने एक स्पेशल कंडीशन बता रखी है, अगर कोई भी कैंडिडेट मोटर व्हीकल मैकेनिक के लिए अप्लाई कर रहा है, इस ट्रेड में अप्लाई कर रहा है, तो उसके पास एक वैलिड ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए हैवी मोटर व्हीकल का, टू ड्राइव एनी व्हीकल, मतलब किसी भी व्हीकल को ड्राइव करने का उनके पास एक वैलिड ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए।
सिलेक्शन है लिखे कि जो स्किल्ड आर्टिशन की सिलेक्शन है, जो भी नहीं लगेगा कि यंगेस्ट कैंडिडेट है जो इसके रिक्वेस्टेड क्वालिफिकेशन को मीट करते हैं, उनका यहाँ पे कॉम्पिटेटिव ट्रेड टेस्ट रहेगा। उनका मतलब जो रिस्पेक्टेड ट्रेड से सिलेबस होगा उससे रिलेटेड उनका कॉम्पिटेटिव ट्रेड टेस्ट रहेगा। और जो भी आपके एलिजिबल कैंडिडेट का मतलब जो आपके वेन्यू रहेगा या डेट रहेगा, सिलेबस रहेगा, ड्यूरेशन रहेगी, वो आपके हॉल परमिट के साथ लिखा है कि आपको इंटीमेट कर दिया जाएगा, इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। इंस्ट्रक्शंस दे रखी है कैंडिडेट ने जो अपना एप्लीकेशन है, जो इनका प्रिस्क्राइब फॉर्मेट दिया होगा वो आप प्लेन पेपर पे चाहे तो वो भर सकते हैं, और आपने जो अपना एप्लीकेशन है आप चाहें तो इंग्लिश या हिंदी या तमिल में भर सकते हैं। और आपने जो अपना एप्लीकेशन है वो करेक्टली भरना है, कंप्लीटली भरना है, वो साइन होना चाहिए कैंडिडेट के द्वारा। एक फोटो यहाँ पे लिखे कि वन जो फोटो है आपने अपने एप्लीकेशन फॉर्म के साथ अटैच करनी है, और वो लिखा है कि सेल्फ अटेस्टेड होनी चाहिए। अगर आप विदाउट सेल्फ अटेस्ट लिखते हो तो आपका एप्लीकेशन फॉर्म रिजेक्ट हो सकता है। इसके साथ साथ आपने यहाँ पे हंड्रेड रुपीज़ का आईपीओ यानी इंडियन पोस्टल एड्रेस के थ्रू आपने अपनी फीस डिपॉजिट करनी है, या फिर आप चाहे तो यूसीआर रिसिप्ट होनी चाहिए किसी भी postoffice की, वो आपने अपने एप्लीकेशन फॉर्म के साथ इनक्लोज करनी है। और जो भी एप्लीकेशन आपके स्क्रूटिनाइज किए जाएंगे, जो एलिजिबल कैंडिडेट लगेंगे कि हाँ इसके लिए एलिजिबल है, उन्हें ट्रेड टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा। और यहाँ पे लिखे कि आपकी जो ये फीस रहेगी, एप्लीकेशन फीस आपकी हंड्रेड रुपीज़ की है, इसे रिफंड नहीं किया जाएगा किसी भी तरह अगर आपने एक बार जो है यहाँ पे कलेक्ट कर ली गई है। और जो भी एलिजिबल कैंडिडेट रहेंगे, अगर मतलब यहाँ पे लिखे कि उन्हें अपने हॉल टिकट के, जब भी उन्हें हॉल टिकट मिल जाएगा तो उन्हें यहाँ पे फोर हंड्रेड रुपीज़ की अपनी एग्जामिनेशन फीस डिपॉजिट करनी पड़ेगी in the form of IPO, या फिर आपने इंडियन पोस्टल ऑर्डर्स के थ्रू या फिर आपने यूसीआर के थ्रू। ये आपकी जो फीस रहेगी आपकी ट्रेड टेस्ट की एग्जामिनेशन फीस रहेगी, ये आपकी एप्लीकेशन फीस, ये जस्ट आप एप्लीकेशन फॉर्म भरे हैं उसकी फीस है, ये आपकी एग्जामिनेशन फीस यानी आपकी ट्रेड टेस्ट की फीस रहेगी। जब भी आपको हॉल टिकट रहेगा तो ये आपने अपनी लेके आनी होगी अटेंड, तभी आप ट्रेड टेस्ट अपना अटेंड कर सकते हैं अलॉन्ग विद आपकी जो पेमेंट रिसिप्ट होगी। अगर यहाँ पे लिखे कि कैंडिडेट जो है एस सी एस सी या वुमेन कैंडिडेट है, उन्हें आपको ना तो ये वाली फीस डिपॉजिट करनी है एप्लीकेशन फीस, ना ही आपको जो है यहाँ पे एग्जामिनेशन फीस पे करनी है, यहाँ पे उन्हें छूट दी गई है। I hope आपको समझ आ गया होगा कि ये हंड्रेड रुपीज़ कौन से हैं ये आपके फोर हंड्रेड रुपीज़ कौन से हैं। हंड्रेड रुपीज़ मैं आपको एक बार क्लियर कर देती हूँ। हंड्रेड रुपीज़ आपके वो हैं जो आपकी एप्लीकेशन फ़ीस आपने मतलब आप अपना एप्लीकेशन फॉर्म सेंड करेंगे उसके साथ करनी है। उसके बाद आपके जो डॉक्यूमेंट है उन्हें स्क्रूटिनाइज किया जाएगा और जो एलिजिबल कैंडिडेट होंगे उन्हें ट्रेड टेस्ट के लिए यहाँ पे लिखा है कि आपको यहाँ पे ट्रेड टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा। तो उन जो कैंडिडेट को ट्रेड टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा उन्हें अपने हाल परमिट जिन जिन कैंडिडेट को अलॉट होगा उन्हें ये फोर हंड्रेड की एग्जामिनेशन फीस डिपॉजिट करनी है इन द फॉर्म ऑफ या तो आप आईपीओ की फॉर्म में या फिर आप यूसीआर की रिसिप्ट की फॉर्म में आप अपनी एप्लीकेशन फीस डिपॉजिट कर सकते हैं। आपके एप्लीकेशन के रिजेक्ट होने के क्या क्या कारण हो सकते हैं, यहाँ पे लिखे कि अगर आप अपना अनसाइंड या फिर आपने अपने फोटोग्राफ नहीं सेल्फ अटेस्टेड की, आपने अपने डॉक्यूमेंट सेल्फ अटेस्टेड किए हुए तो आपका एप्लीकेशन फॉर्म रिजेक्ट हो सकता है।
आपने अपना जो एप्लीकेशन फॉर्म है या तो आप रजिस्टर्ड पोस्ट के थ्रू भेज सकते हैं या आप चाहे तो स्पीड पोस्ट के थ्रू भेज सकते हैं। अगर आप किसी रिजर्व कैटेगरी के अगेंस्ट अप्लाई कर रहे हैं बट आपने उसके साथ कम्युनिटी सर्टिफिकेट नहीं अटैच किया तो वो आपका एप्लीकेशन फॉर्म रिजेक्ट हो सकता है। आपने अपने सर्टिफिकेट नहीं अटैच किए हुए तो आपका एप्लीकेशन फॉर्म रिजेक्ट हो सकता है। आप अंडर एज है या ओवर एज है तो हो सकता है। आप एक ही सिंगल एप्लीकेशन में एक से ज़्यादा पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपका यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म रिजेक्ट हो सकता है। अगर आप motor vehicle trade mechanic trade के लिए अप्लाई करें बट आपने इसके साथ हैवी मोटर व्हीकल लाइसेंस का सर्टिफिकेट नहीं अटैच किया हुआ तो आपका रिजेक्ट हो सकता है। इनकम्प्लीट एप्लीकेशन है तो रिजेक्ट हो सकता है। आपने इसके प्रिस्क्राइब फॉर्मेट में नहीं किया हुआ तो हो सकता है। अगर आपका एप्लीकेशन फॉर्म लास्ट डेट के साथ आ रहा है तो हो सकता है। एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है वो आपने मतलब विदाउट फुल एड्रेस या फिर आपके जीएसटी नंबर के तो आपका एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ पे रिजेक्ट हो सकता है। ओरिजिनल डॉक्यूमेंट आपने अपने एप्लीकेशन फॉर्म के साथ अटैच नहीं करने हैं। और यहाँ पे लिखा है कि कैंडिडेट ने अपने एप्लीकेशन फॉर्म के साथ कौन कौन से डॉक, एक तो आपका एज प्रूफ रहेगा, एक आपकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन रहेगी, इसकी आपने सेल्फ अटेस्टेड डॉक्यूमेंट अटैच करना है, एक आपका टेक्निकल का रहेगा वो आपने अटैच करना है। अगर आप मोटर व्हीकल ड्राइविंग लाइसेंस के लिए करें तो आपके ड्राइविंग लाइसेंस या लाइसेंस एक्सट्रैक्ट रहेगा वो आपने इसके साथ अटैच करना है, सेल्फ अटेस्टेड फोटोकॉपी, आपका रिस्पेक्टेड ट्रेड या फिर जो भी पोस्ट के रिगार्डिंग एक्सपीरियंस है वो आपने इसके साथ अटैच करना है। अगर आप किसी रिजर्व कैटेगरी के अगेंस्ट अप्लाई कर रहे हैं तो आपने अपना कम्युनिटी सर्टिफिकेट यहाँ पे इसके साथ सेल्फ अटेस्टेड फोटोकॉपी अटैच करनी है। यहाँ इन्होंने स्पेशली क्लैरिफिकेशन दे रखी है कि अगर आप एक से ज़्यादा पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आपने सेपरेट एप्लीकेशन करना है, फॉर ईच ट्रेड के लिए सेपरेट एनवलप में भेजना है। देन अगर लिखा है कि यहाँ पे आपने जो अपना एनवलप भेजेंगे उसके ऊपर क्लियरली मेंशन करना है कि आप कौन सी पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं। लाइक अगर आप यहाँ पे इलेक्ट्रीशियन के लिए कर रहे हैं तो आपने यहाँ पे इलेक्ट्रीशियन लिख के भेजना है कि हाँ हम यहाँ पे इलेक्ट्रीशियन के लिए कर रहे हैं। तो ये आपका यहाँ पे आ जाएगा। तो आपने यहाँ पे लिख देना है कि application for the post of skill artisan in the trade artisan के लिए आपने जो अपना एप्लीकेशन फॉर्म है इस एड्रेस पे भेजना है। यहाँ पे जो आपको एड्रेस दिया होगा the senior manager J A G mail motor service, यहाँ पे number thirty seven Greams road Chennai six zero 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 six, इस एड्रेस पे आपने अपना एप्लीकेशन फॉर्म भेजना है। और या तो आप अपना एप्लीकेशन पोस्ट जो अपना एप्लीकेशन फॉर्म जो स्पीड पोस्ट के थ्रू भेज सकते हैं या आप चाहे तो रजिस्टर्ड पोस्ट के थ्रू भेज सकते हैं। अगर आपका एप्लीकेशन फॉर्म लास्ट डेट के बाद आता है तो उसे रिजेक्ट कर दिया जाएगा। और एक ही अगर एप्लीकेशन में आप मल्टीपल ट्रेड के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो भी आपका एप्लीकेशन फॉर्म रिजेक्ट कर दिया जाएगा। और यहाँ पे आपकी जो एप्लीकेशन की रिसिप्ट की लास्ट डेट दे रखी है उन्नीस अक्टूबर दो हज़ार बाईस पाँच बजे से पहले पहले आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है पहुँच जाना चाहिए। अगर आपका application form without incomplete information है या उसके साथ आपने डिजायर्ड सर्टिफिकेट की कॉपीज अटैच नहीं की हुई है या फिर वो डॉक्यूमेंट स्टेट अटेस्टेड नहीं है तो सीधा रिजेक्ट कर दिया जाएगा। तो यहाँ पे इन्होंने दे रखा है। तब हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे कि आपने जिसका एप्लीकेशन फॉर्म है वो कैसे भेजना है, कहाँ से जाके डाउनलोड करना है, कौन कौन सी डिटेल्स भेजनी है एंड कौन से डॉक्यूमेंट इसके साथ अटैच करने हैं। यदि आपको इससे रिलेटेड और अधिक जानकारी चाहिए तो आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर चेक कर सकते हैं, जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी। यदि आपकी इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेरी है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में लिख के बता सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर। इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस को देखने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।